जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के साहित्यिक हिंदी का सिलेबस। अब कई लोग बोलेंगे कि ये साहित्यिक हिंदी क्या है, उनको तो पता ही नहीं है। तो साहित्यिक हिंदी वो होती है जो आर्ट साइड के स्टूडेंट लेते हैं। जैसे कि आप साइंस साइड से हैं तो आप हिंदी तो लेंगे, लेकिन आप सामान्य हिंदी लेंगे। लेकिन जो आर्ट साइड के स्टूडेंट होते हैं वो वो जो है साहित्यिक हिंदी लेते हैं। अगर आप अपने पेपर जाएंगे, नॉर्मल पेपर देने साइंस साइड वाला, तो वहाँ पर हिंदी की जगह पर लिखा रहेगा सामान्य हिंदी। लेकिन वहीं पर आर्ट साइड में अगर आप हिंदी का पेपर देंगे तो वहाँ पर लिखा रहेगा साहित्यिक हिंदी। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, बोर्ड पेपर में आप ज़रूर नोटिस कीजिएगा कि आपको सामान्य हिंदी मिला है या फिर साहित्यिक हिंदी। केवल हिंदी लिखा है तो इसका मतलब होता है साहित्यिक हिंदी, जो कि आर्ट साइड वालों के लिए होता है। चलिए सबसे पहले हम इसमें देखते हैं कि आपको इसमें क्या पढ़ना है गद्य पद्य में, यानी कि सिलेबस आपको कौन कौन से पढ़ने हैं और कौन कौन से चैप्टर आपको छोड़ देने हैं। तो अगर हम आएंगे गद्य में, तो गद्य में हमें ये सारे सिलेबस मिलते हैं जो हमें पढ़ना है। राष्ट्र का स्वरूप, रॉबर्ट नर्सिंग होम में अशोक के फूल, सिद्धांत और नीति के संपादित अंश, भाषा की आधुनिकता, तेजस्वी मन, भाग्य और पुरुषार्थ और हरिशंकर परसाई जी का निंदारस। ये कुछ ऐसे आपके चैप्टर्स हैं जिनको आपको पढ़ना है। ध्यान दीजिएगा, ये सत्तर परसेंट नहीं है, ये पूरा का पूरा सौ परसेंट है। तीस परसेंट जो आपका कटा हुआ था लॉकडाउन में कोरोना की वजह से, वो सबको जोड़ दिए हैं। गद्य में जहाँ से क्वेश्चन आएगा, आपका जीवन परिचय आता है, साहित्यिक परिचय आता है तो इन लेखकों का आएगा, और अगर आपका संदर्भ आता है तो वो यहाँ से आएगा। ये आप ध्यान दीजिएगा। अब आप पद्य में आएंगे तो पद्य में आपको क्या क्या पढ़ना है। प्रेम माधुरी, यमुना छवि, उद्धव प्रसंग, गंगा गंगा गंगावतरण, फिर पवन दूतिका, कैकेयी का अनुताप गीत, गीत श्रद्धा मनु, बादल राग, संध्या सुंदरी, फिर उसके बाद नौका बिहार, बापू के प्रति परिवर्तन, गीत, अभिनव मनुष्य पुरुरवा उर्वशी, मैंने आहुति बनकर देखा, और नरेंद्र शर्मा, भवानी भवानी प्रसाद मिश्र, गजानन माधव मुक्तिबोध, गिरिजा कुमार माथुर और धर्मवीर भारती के कुछ आपको इसमें कविताएं मिलेंगी, उनको आपको पढ़ना पड़ेगा। इसमें ध्यान दीजिएगा, जो आपका जीवन परिचय या साहित्यिक परिचय पूछेंगे आपके बोर्ड एग्जाम में, वो यहाँ पर आप देखेंगे दस नंबर तक, इतने तक आपसे पूछा जाएगा, उसके बाद आपसे नहीं पूछा जाएगा। जो पद्य आएगा वो भी आपका इन्हीं दस में से फंस जाएगा आराम से। ठीक है, आगे हम बढ़ेंगे। अगर आप कमेंट करेंगे तो हम ये भी बता देंगे, कुछ इंपॉर्टेंट बताएंगे। जैसे कि यहाँ पर दस चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं, लेकिन अगर आप इनको फिल्टर करेंगे तो चार में आपका काम इधर चल जाएगा, यानी चार को आपको पढ़ना है, चार में फंस जाएगा, और यहाँ भी तीन या चार में आपका काम चल जाएगा। जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय और संदर्भ तीनों की हम बात कर रहे हैं। चार आप पढ़ लेंगे, चार में फंस जाएगा, लेकिन वो हम आगे बताएंगे अगर आप कमेंट करेंगे तो। तो आगे बढ़ेंगे हम, हमने देख लिया में गद्य में क्या पढ़ना है, पद्य में क्या पढ़ना है।
अब हम देखते हैं कि कथा कौन सी हमको पढ़नी है। तो पंचलाइट पढ़नी है, बहादुर, कर्मनाशा का, कर्मनाशा की हार, खून का रिश्ता और शिवानी की लाठी, ठीक है, शिवानी लेखक है, लाठी इनकी रचना है, इसको आपको पढ़ना है। इसके बाद आप आते हैं लास्ट चीज़ पर, तो वो होता है आपका खंड काव्य। खंड काव्य जो भी आपके ज़िले में लगा है वो आपको पढ़ना है। आप इधर देख सकते हैं कि ज़िले आपका कौन सा ज़िला है और यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन से ज़िले में कौन सा खंड काव्य लगा है, ये आप पढ़ सकते हैं। खंड काव्य आपको पढ़ना पड़ेगा। अंत में आ जाएंगे, आपको मिलेगा ये क्या कहते हैं, संस्कृत में आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, तो भौजस्योदार्यम, उसके बाद संस्कृत भाषाया महत्वम, आत्मज्ञा सर्वज्ञा, ऋतुवर्णनम, जातक कथा, नृपति दिलीपा, महर्षि दयानंद और सुभाषित रत्नानि, महा महामना मालवीय, पंचशील सिद्धांता और दूत वाक्यम, इतनी चीज़ें हैं। इसमें का क्या मतलब है कि इतनी चीज़ें हैं, सात सात नंबर के दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, यानी चौदह नंबर आता है, सात नंबर गद्य का, सात नंबर पद्य का, और उसके अलावा आपसे कुछ क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं, वो भी आपको लगभग मुझे लगता है कि छः नंबर में पूछे जाते होंगे। अगर आप टोटल करके देखेंगे चौदह नंबर ये हो गए और चार नंबर आपका आता है इसमें क्वेश्चन आंसर का, तो चौदह प्लस चार अठारह नंबर आपका आएगा संस्कृत महाकाव्य से या संस्कृत खंड से। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं जैसे भौजस्यदार्यम, संस्कृत भाषा या महत्वम, जातक कथा, उसके बाद सुभाषित रत्नानि, महामना मालवीय मालवीय, ऐसे कई सारे चैप्टर हैं। ये जो पांच हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इन पांचों को आप ज़रूर पढ़िएगा। उसके अलावा कोई छूट जाता है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप पांचों को ज़रूर पढ़िएगा। ये आपका मोटा मोटा सिलेबस हो गया। अभी इसमें किस तरह से क्वेश्चन बनेंगे वो हम देखते हैं। अभी आपको पता चला कि आपको पढ़ना क्या है। अब आप देखेंगे कि क्वेश्चन बनता कैसे है, यानी इनमें से पूछा क्या जाएगा। तो हम सबसे ऊपर आएंगे इस पीडीएफ में। सबसे पहला तो आपको पता है पाँच पाँच नंबर का आता है, गद्य से पाँच ऑप्शनल क्वेश्चन आते हैं, पद्य से पाँच ऑप्शनल क्वेश्चन आते हैं, ये आपका हो जाएगा। इसके बाद आपको एक गद्यांश आएगा, मैंने बोला गद्यांश आएगा दस नंबर का आएगा, एक पद्यांश आएगा वो भी दस नंबर का आएगा। उसमें आपको संदर्भ लिखना है और जो भी उससे क्वेश्चन आंसर पाँच पूछे जाएंगे वो आपको लिखना पड़ेगा। दो नंबर में संदर्भ आएगा और आठ नंबर में आपका आएगा उसमें का क्वेश्चन आंसर, और वो आठ नंबर का क्वेश्चन आंसर आपको उसी गद्यांश में मिल जाएगा जो आपके पेपर में लिखा हुआ होगा। फिर आएंगे आप पाँचवें पर, और पाँचवें में क्या है, एक लेखक का साहित्यिक परिचय दे देंगे या जीवन परिचय दे देंगे, और एक कवि का जो है साहित्यिक परिचय या जीवन परिचय दे देंगे। दोनों पाँच पाँच नंबर के रहेंगे, टोटल दोनों क्वेश्चन को मिलाकर दस नंबर हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा आप, अगर आप आर्ट साइड से हैं तो साहित्यिक परिचय और जीवन परिचय आपको दोनों पढ़ना है, दोनों याद करना है। लेकिन आप साइंस साइड से हैं तो आपको केवल साहित्यिक परिचय याद करना है। साहित्यिक परिचय आपसे पूछा जाएगा अगर आप साइंस साइड से हैं, सामान्य हिंदी वाले हैं तो।
उसके बाद आ जाएगा आपका कवि का परिचय जीवनी, ये तो आपका हो गया। अगला छठा क्वेश्चन आएगा चरिचित्रण, जो कि आता है यहाँ पर देखेंगे कहानी तत्व के तथ्यों के आधार पर चरिचित्रण, अस्सी शब्द है जो कि आता है। मुख्यतः अगर आप देखेंगे लाठी से आता है, पंचलाइट से आता है और एक और कोई चैप्टर है, तीन चैप्टर से इसमें आते हैं। आगे आप बढ़ेंगे खंडकाव्य आ जाएगा। खंडकाव्य में काव्य की विशेषताएं आता है या पात्रों का चरिचित्रण आता है, घटनाएं वगैरह नहीं आती हैं। दो आप तैयार कर लेंगे खंडकाव्य की विशेषता या खंडकाव्य का वर्णन, जैसे कि तृतीय सर्ग का आप वर्णन कीजिए, इस तरह से करके कई सारे सर्ग होते हैं तो उस सर्ग का वर्णन आ जाता है या फिर पात्रों का चरिचित्रण आ जाता है। उसके बाद आप आते हैं आठवें पर। आठवें में क्या होता है, जैसे मैंने बोला था ना अभी अठारह नंबर का आपका संस्कृत आता है, तो अठारह नंबर वही चीज़ें हैं ये। सात नंबर में आपसे आएगा एक गद्यांश आएगा, संस्कृत का गद्यांश, और सात नंबर में एक संस्कृत का पद्यांश आएगा। उसके बाद चार नंबर में आपका क्वेश्चन आंसर आएगा, संस्कृत में चार ऑप्शन रहेंगे, चार में से दो आपको करना रहेगा, दो दो नंबर के एक क्वेश्चन रहेंगे, चार नंबर आपको वहाँ पे मिल जाएगा। फिर आप आगे आएंगे, अब आपका यहाँ से व्याकरण शुरू हो जाएगा। व्याकरण में सबसे पहले आएगा रस। रस में नौ या ग्यारह रस जो भी हैं, आप जो भी मानते हैं सभी को आपको पढ़ना पड़ेगा। मुख्य रूप से श्रृंगार रस, करुण रस, हास्य रस, वीर रस और रौद्र रस आ जाता है, और एक भयानक रस भी पूछा जाता है। ये छः बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और यही पेपर में हर बार आते हैं। आप थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो उसके बाद रस के बाद अलंकार आता है। अलंकार शब्दालंकार आएगा, अनुप्रास, यमक, श्लेष और अर्थालंकार में ये कई सारे दे दिए हैं, ये सब आपको नहीं तैयार करना है। तीन इसमें भी तैयार करना है, अनुप्रास, यमक, श्लेष और उपमा रूपक उत्प्रेक्षा। आप इतना छः तैयार कर लेते हैं तो ये आपका कंप्लीट हो जाता है। छंद में इसमें भी देखेंगे आप बहुत ही लंबा चौड़ा लिखे हैं, लेकिन इतना हैरान होने की ज़रूरत नहीं है। छंद में रोला, सोरठा, दोहा और कुंडलिया, ये अगर आप चार कर लेते हैं और एक बरवे भी कर लेते हैं पाँच, इसी पाँच में से आपका फंस जाएगा। आगे आप बढ़ेंगे थोड़ा सा, एक निबंध आएगा लिखने के लिए जो कि आएगा नौ नंबर का। निबंध तो कोई भी आ सकता है। टॉपिक की ओर बता दिए, टॉपिक मतलब सब कुछ तो बता दिए कि सारे हम पूछेंगे, जहाँ से आप मन चाहे वहाँ से पढ़िए। तो ये आपका प्रैक्टिस से होगा। दो तीन निबंध आप लिख कर ट्राई कर लीजिएगा, बहुत समय है अभी आपके पास। दो तीन आप निबंध लिखिएगा अपनी कॉपी में, ट्राई कीजिएगा। और सात नौ नंबर क्वेश्चन है, कम से कम सात पेज दोनों तरफ का मिलाकर आपको लिखना पड़ेगा, तब आपको नौ में नौ नंबर मिलेंगे। ये हो गया आपका हिंदी व्याकरण। अब आते हैं थोड़ा हम संस्कृत व्याकरण पर। यहाँ पर हम आएंगे, सबसे पहले संधि आएगा। संधि आएगा आपका, ये देखेंगे सूत्र लिखा हुआ है, स्वर संधि में ये दोनों सूत्र है, व्यंजन संधि है और विसर्ग संधि है। यहाँ पर सभी संधियों के सूत्र लिखे हैं, सूत्र आप मैच करके ध्यान ध्यान से आप मिला लीजिएगा कौन कौन सी संधि आपको पढ़नी है। वैसे दीर्घ गुण यण और वृद्धि आदि ये स्वर संधि पूछते हैं। व्यंजन संधि में मुझे नाम नहीं याद आ रहा, एक दो व्यंजन संधि पूछते हैं और विसर्ग संधि बहुत ही आसान है। फिर आता है शब्द रूप। शब्द रूप आत्मन, नामन, राजन, जगत, सरित, इसका आपको पढ़ना है। इसके पहले कुछ चीज़ें और पूछी जाएंगी, इसको हमने छोड़ दिया।
यहाँ पर आते हैं आप, ये आपकी संधि हो गई। फिर आता है समास। समास में अव्ययी भाव और बहु कर्मधारय बहुव्रीहि तीन ही समास वर्ण है, तीन में से आ जाएगा। तीन में से दो क्वेश्चन आपको करना है, ऑप्शन कई सारे रहेंगे लेकिन दो ही करना है। शब्द रूप आ जाएगा। शब्द रूप इस तरह से आएगा कि जैसे दे दिया कि आत्मना आत्मनो आत्मना, मान चलो ऐसे दे दिया, या यहाँ पर देखेंगे सरिता सरितो सरिता जो भी होगा, जैसे मान लीजिए मान लीजिए कोई शब्द दे दिया, अब बोलेगा कि ये इसमें से सरित शब्द का षष्ठी विभक्ति एक वचन है, चार ऑप्शन रहेगा, चार में लिखा रहेगा। अब आपको चारों में जो सही लगे कि ये षष्ठी विभक्ति एक वचन है उस पर आपको टिक करना है, केवल टिक करना है। पहले लिखना होता था षष्ठी विभक्ति एक वचन, अब आपको टिक करना है, आप टिक कर देंगे, आपको यहाँ पर नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे नीचे वाले पर, तो नीचे वाला हम देखेंगे शब्द रूप हमारा हो गया, और सर्वम इदम यद इतना आपको पढ़ना है। एक बार नज़र मार लेंगे, नज़र मतलब अगर आप इसका सूत्र याद कर लेंगे, सूत्र क्या है कमेंट कीजिएगा आप हमें, तो हम बता देंगे क्या है सूत्र। लेकिन आपको पता होगा कि जैसे रामा रामो रामा रामम रामो रामा रामेण रामाभ्याम रामई, तो कोई बोलेगा भैया बालकेन कौन सा है, तो तृतीया द्विवचन है, आप बता देंगे। तो अगर आपको सूत्र पता है कि किस वचन पर कौन सा पीछे शब्द लगता है तो आपका ये तैयार हो जाएगा। उसके बाद आप आएंगे धातु पर। धातु में लट लकार, लोट लकार, विधिलिंग लकार, लंग लकार, लिट लकार, पांचों लकार पढ़ना है। दा क्रे चर स्था पानी, इतना आपको पढ़ना है। और उसके बाद आपको प्रत्यय पढ़ना है, ठीक है, तबियत अनियर, ये सब प्रत्यय आपको पढ़ने पड़ेंगे। ये फिलहाल आपको अगर आप गाइड लेते हैं, कोई भी गाइड ले लीजिए, गाइड में आपको ये सारी चीज़ें शॉर्ट में मिल जाएंगी, वहाँ पर पढ़कर आप इसे अच्छे से तैयार कर सकते हैं। फिर आ जाएगा विभक्ति परिचय। विभक्ति परिचय यहाँ पर ये कुछ सूत्र लिखे हुए हैं, इनको हो सके तो आप अपने टीचर से पूछ लीजिएगा, क्योंकि सिंपल बात है, मैं हूँ साइंस साइड का स्टूडेंट और इतना हार्ड आता नहीं है, क्योंकि ये क्लास टेंथ का हमको लगता है कुछ है वैसे वगैरह, लेकिन ये इतना सूत्र जो पढ़ाया गया है मैं भूल चुका हूँ, तो इसको आप देख लीजिएगा। ये वाला कौन सा, ये दूसरा देख लीजिएगा, और तीसरा हिंदी का संस्कृत में अनुवाद, ये तो आसान ही है, केवल एक क्वेश्चन आपको देखने के लिए बोल रहा हूँ। और सारी चीज़ें हमने देख ली कि आपको सिलेबस में पढ़ना क्या है और इस सिलेबस में क्या-क्या पूछा जाएगा, आपका व्याकरण में क्या-क्या पूछा जाएगा, सारी चीज़ें आपका क्लियर हो गया। आई थिंक आप समझ गए होंगे कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। आपको कैसी लगी वीडियो और कैसे लगे आपके सारे सिलेबस के क्वेश्चंस, आप हमें कमेंट कीजिएगा। सौ में से सौ परसेंट आपको पढ़ना है, और अगर आप पूरी मेहनत करेंगे इसे तो नब्बे से पंचानवे नंबर आ जाएंगे। लिखने पर प्रैक्टिस करेंगे तो। पढ़ना तो सबको सेम ही रहता है, याद रहता है, लेकिन आप अगर लिखने की प्रैक्टिस करेंगे, कम से कम सी कॉपी भर के आते हैं मेरा उस सेंस में नहीं है कि आप केवल भर कर आइए। अगर आप फैक्ट लिखते हैं और किसी में दस लाइन लिखना है या बारह लाइन लिखते हैं, वो भी फैक्ट सहित, फर्जी नहीं लिखते हैं। फैक्ट लिखकर अगर आप अच्छी कॉपियाँ भरते हैं तो आपको बहुत सारे नंबर मिलेंगे। फिलहाल हम आपको किसी और वीडियो में बताएंगे कि कैसे ज़्यादा नंबर मिलते हैं और किसी के कई नंबर कट जाते हैं बोर्ड एग्जाम में, ऐसा क्यों होता है। तो फिलहाल ये वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम मिलेंगे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।